गुड मार्निंग एवरिवन वेलकम बेक टू बीवियन ओलाइन क्लासेज हम क्लास 10 में इमेज फोर्मेशन बाइ स्पेरिकल लेंसेज पढ़ रहे हैं इसमें अपनने पहले कॉन्वेक्स लेंस लिया है कॉन्वेक्स लेंस में अपनने एक जो केस पढ़ा था जिसके अंदर अ कि अपन ऑब्जेक्ट को कहां रख रहे हैं फोकस एफ और टू एफ के बीच में वेन दा ऑब्जेक्ट इस बिट्वीन एफ डेस एंड टू एफ तो यह अपना कॉन्वेक्स लेंस है ठीक है अब आपको पता है कॉन्वेक्स लेंस के दो फोकस होते हैं एक तो राइट अब एक रेफरेंस पॉइंट अपन और ले रहे हैं उसके उपर कि इतने डिस्टेंस का रेफरेंस पॉइंट अपने और ले लिया कितना टू एफ ठीक है ऐसे इधर ऑप्टिकल सेंटर और फोकस से जितना डिस्टेंस है उतने ही डिस्टेंस का एक रेफरेंस पॉइंट ल ठीक है एक रेक को तो मैंने क्या incident कहा incident करा है principle access के parallel incident करा है ठीक है तो principle access के जो light parallel incident होती है तो lens के reflection से reflection के बाद वो कहां से जाएगी focus से जाएगी जैसे इसका reflection होगा यहां से तो यह कहां से जाएगी focus से तो second है उसको कहाँ पे incident कराया है lens के optical center पे जो light lens के optical center पे incident होती है वो बिना deviate वे city चले जाती है ठीक है बिना deviate वे city चलेगी तो दोनो light जहां मिल रही है वो point कहाँ है 2F के पीछे तो 2F के पीछे object की image अपने को मिलेगी ठीक है तो beyond 2F image कहाँ बन रही है 2F के पीछे real बन रही है क्योंकि light actual में meet हो रही है तो real image and inverted इंवर्टेड कैसे principle axis के नीचे की तरफ बन रही है मतलब ulti image बन रही है inverted image larger than object object से बड़ी image बन रही है और magnification जो linear magnification है उसमे sign क्या हैगा negative कैसे आपको पता है magnification का formula क्या होते है height of image upon height of object यह होते है ठीक है अब देख रहे हैं हो आप कि principle axis से उपर की height को आपन कहा लेते है positive और principle axis के नीचे की height को कहा लेते है negative तो दिख रहे हैं इसके नदर दो principle axis के उपर की height तो क्या हैगी positive तो मतलब HO, HO की value क्या हैगी positive में और HI की value क्या हैगी negative में क्योंकि यह principle axis के नीचे है यह आएगी negative और plus और minus को multiple करेंगे तो sign क्या आएगा negative sign आएगा sign convention अपन लगाते हैं तो आपको पता है कि principle axis के उपर की height को अपन positive लेते हैं और नीचे की height को क्या लेते है negative तो जो image की height है वो principle axis के नीचे है तो इसके साथ minus आएगा और object के लिए क्या आएगा plus आएगा minus plus multiple होके क्या आएगा magnification में negative और दूसरा magnification है वो X से बड़ा होगा जो magnification वो X से बड़ा होगा कैसे देखो जो image है वो object से बड़ी बन रही है ठीक है अपन जब बड़े में छोटे का रिवाट देते है मतलब height ये क्या height किस की है? image image की height है ये object की height है और image की height बड़ी है मतलब HI क्या है बड़ा है किस से? HO से और जब अबस बड़े में एट 2 f आप जेको कहा रख रहे हैं अपन 2 f पर तो एक लाइट जो प्रिंसिपल अप्सिज के पैरल है वो कहां से जाएगी फोकस से जाएगी एक को कहां पे इंसिडेंट करा है मैंने optical center पे जो बिना deviate हुए सीधी चली जाएगी और कहां पे मिलेगी इस point पे जो point है कितना अपना कौन सा point है 2F तो image कहां बन रही है 2F पे तो at a distance 2F on the other side of the lens मतलब यहां से distance कितनी है 2F है 2F distance पे image अपने को मिल रही है real बनेगी क्योंकि light actual में meet हो रही है light क्या actual में meet हो रही है तो real image और principle axis से नीचे है inverted image ठीक है of the same size as the object जितनी height का object होगा उतनी ही height की image बनेगी ठीक है magnification में minus आएगा वही formula देगो magnification का height of image upon height of object ठीक है यहां पे देगो image की height जो की principle axis से नीचे है तो इसके साथ sign क्या आएगा minus object principle axis से उपर है इसके साथ sign क्या आएगा positive तो minus और plus multiple होके जो sign आएगा magnification में वह वह क्या आएगा negative ठीक है और magnification 1 कैसे क्योंकि देखो same size क्या है image और height same size क्या मतलब magnification का formula क्या होते है h i upon h o ठीक है height of image upon height of object ठीक है अब इसमें देखो तो दोनों same size क्या मतलब h i किसके equal है h o k h i किसके equal है h o k तो यहाँ पी अपन h o की जगह है h i रख सकते हैं तो क्या आएगा magnification में 1 क्या आएगा magnification next case है when the object is beyond 2f अपना object 2f के पीछे रखा हुए है object 2f के पीछे रखा हुए तो इस से light जब lens पर गिरेगी एक तो कहां कैसे गिरी है principal axis के parallel गिरी है एक optical center पर गिरी है principal axis के parallel जो light जा रही है वह कहां से जाएगी focus से कहां से जाएगी बटा focus से यह point focus हो गया focus से जाएगी दुरू सा जो optical center से गिरती है वो बीना deviate हुए सीधी जाती है तो दोनों light जहां पर मिलेगी वहां पर image form होगी तो image focus और 2f के बीच में बन रही है तो between f and 2f on the other side lens के इस side मतलब object के lens के इस side तो क्या रखा है object और इस side अपनी image बन रही है रियल बन रही है क्योंकि light actual में meet हो रही है and inverted मतलब principle axis से निचे यह आपन बहुत सकते है उल्टी image बन रही है smaller than object अना object से छोटी image बन रही है और magnification के साथ आएगा minus कैसे वह है कि magnification का formula क्या होता है height of image upon height of object यह mirror के लिए भी होता है lens के लिए एक formula और होता है वह क्या होता है V upon U ठीक है लेकिन आपन यह magnification इसमें minus कैसे आया वह इससे निकालेंगे देखो principle axis के ऊपर की तरफ जो height होती है वो negative लेते और principle axis के निचे की तरफ जो height होती है उसके लिए उसके साथ क्या आएगा नेगिटिव तो यह principle axis के निचे की तरफ है image height इसके साथ क्या एगा नेगिटिव और object height के साथ क्या आएगा पॉजिटिव क्योंकि यह principle axis के ऊपर की तरफ है तो पॉजिटिव माइन पॉजिटिव को negative से multiple करेंगे तो result में जो आएगा वो क्या आएगा नेगिटिव मैगनिफिकेशन less than one क्यों क्योंकि देखो image जो है object से छोटा है एच्चा ही है वो एच्चो से छोटा है अना height of object बड़ा है किस से height of image से और अपन को पता है मैगनिफिकेशन में जब आपन छोटे के अंदर बड़े का divide देंगे छोटी जो digit होती है उसमें बड़ी digit का divide देते हैं जो value आती है वो एक से कम आती है ठीक है तो मैगनिफिकेशन में जब आएगा वो एक से कम आएगा next case है when the object is at infinity object कहां रखाव है infinity पर रखाव है तो infinity पर जब ऑबजेक्ट रखते हैं उससे जो light आती है वो एक दूसरे के क्या आएगी parallel आएगी तो light एक दूसरे के क्या हो रही है parallel incident हो रही है यह light principle access के parallel भी है और एक parallel incident हो रही है तो क्या होगा reflection के बाद में एक point मिलेगा उस point को अपन क्या बोलते है focus ठीक है तो यह दोनों जो light principle access के parallel आती है focus से जाएगी ठीक है तो image कहां form होगी बेटा focus पर real image बनेगी यह आपको देखो point size लग रही है लेकिन देखो यह real image है क्यों light actual में meet हो रही है और दूसरा यह inverted image है आपने जितने भी case देखे होंगे उसमें जो भी real image होती है वो inverted बन रही है तो यह भी real image है तो यह कैसी बनेगी inverted much smaller than object मतलब highly diminished बन रही है बहुत छोटी image बन र रहेगा क्यों क्योंकि object को अपन principle axis के उपर रखते हैं जबकि image principle axis के निचे बन रही है क्यों क्योंकि email क्यों कैसी है inverted inverted है छोटी है लेकिन points साज अपने को यहां पर पता नहीं चल रहा लेकिन inverted image है हना real image जो होती है वो क्या होती है inverted तो इसके साथ negative sign आएगा उसके साथ क्याएगा positive तो magnification में क्या आएगा negative ठीक है आगे देखो magnification less than one वह ही कि है अपोन हो करेंगे तो हो इंफिनिटी पर इंफिनिटी पर मतलब बहुत बड़ा object होगा और बड़े में अपन छोटे का डिवाइड देती है मतलब छोटे में बड़े का डिवाइड दे रहे हैं तो जो magnification आएगा वो एक से कम ही आएगा ठीक है तो यह अपने 5 case होगे इसके बार में एक case और बचा है जब अपन object को कहां रखेंगे optical center और focus के बीच में रखेंगे उसमें अपन देखेंगे image कहां बनेगी उसके बार में अपन concave lens के image formation पड़ेगे Thank you